Happy fathersday everyone. और इस चैनल पर ना हम fathersday सेलिब्रेट कर चुके हैं पहले, लेकिन in a very very different style. हमने 90s के बॉलीवुड फादर इन लॉज को सेलिब्रेट किया था। हाय, हेलो, नमस्ते। My name is RJ Manjula and welcome to my YouTube channel where we are going to celebrate Father's Day today, but in 90s style. So मैं आपके लिए 90s की बॉलीवुड मूवीज़ के बेस्ट फादर्स लेकर आई हूँ आज। सो 90s के bollywoodfathers में सबसे पहला और सबसे इम्पोर्टेंट नाम है anupamkher साहब का, जिन्होंने बहुत सारी मूवीज़ में फादर का रोल प्ले किया है और उनमें से बहुत कुछ खड़ूस टाइप के फादर्स भी हैं, लेकिन बहुत मूवीज़ में उन्होंने बहुत इंटरेस्टिंग you know बाप का रोल प्ले किया है, जैसे कि ddlj। shahrukhkhan के पिताजी का रोल उन्होंने प्ले किया है and you know he is one of those dads who celebrates his son's failures and you know he is very proud of his small small achievements also. He is like a friend. वो बहुत सपोर्ट करते हैं shahrukhkhan को। और uh, उसके अलावा भी इवन जब kuchkuchhotahai में उन्होंने रानी मुखर्जी के पापा का रोल किया है, तो वो भी बहुत ही कूल टाइप के डैड हैं। एंड uh, shahrukhkhan के पापा तो वो बहुत बार बने हैं फिल्मों में, 90s में, चाहत मूवी में। In fact you know there was a song also कि uh, मेरा बेटा फूल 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 ओ daddy cool cool cool. And then my favourite anupamkher's role as a father is in the film dilhaikemaantanahin. एक ऐसे फादर जो अपनी बेटी को बहुत पैम्पर करते हैं, लेकिन जानते हैं कि शायद उन्होंने बहुत लाड प्यार दिया है उसे, तो शायद उनको एक ऐसा दामाद चाहिए जो ये बात एक्नॉलेज करता है कि हाँ, आपकी लड़की बिगड़ी हुई है, <laughs> वो सही नहीं है और वो सिर्फ उसके पैसों के लिए उसके पीछे ना भागे। And I love the last scene जब वो पूजा भट्ट से बार-बार कहते हैं कि तुम इस उल्लू के पट्टे से कैसे शादी कर सकती हो, and he is very happy जब उनकी बेटी जो है शादी छोड़ के भाग जाती है। एंड डैडी फिल्म में भी उन्होंने पूजा भट्ट के डैड का रोल प्ले किया है, जो बहुत ही uh, संजीदा किस्म का है, काफ़ी सीरियस रोल है anupamkher का। So yes, anupamkher is one of the most favourite dads of 90s Bollywood movies.
पूजा बेटी, ये शादी छोड़कर भाग जाओ। मैं दुनिया में पहला ऐसा बाप होऊँगा जो अपनी बेटी को शादी का मंडप छोड़कर भागने के लिए कह रहा होगा।
सो जहाँ एक तरफ ddlj के anupamkher साहब हैं जो बहुत ही कूल डैड हैं, वहीं दूसरी तरफ ddlj के ही amrishpuri साहब हैं जो बहुत ही स्ट्रिक्ट, रिजिड, खड़ूस डैड हैं। वो जो काजोल के पापा बने हैं amrishpuri साहब, जो अपनी बेटी को ये भी फ्रीडम नहीं देते कि वो अपना लाइफ पार्टनर चूज़ कर सके। अगर उसे किसी ट्रिप पे जाना है तो उसे जो है परमिशन लेनी पड़ती है, पहले आरती करके अपने पापा को मनाना पड़ता है, पटाना पड़ता है, and then she has to agree कि वो जिस भी लड़के से उसकी शादी तय करेंगे वो उसी से उसको शादी भी करनी पड़ेगी। And also he doesn't understand her daughters, his daughters love. मतलब जब वो काजोल उन्हें अपने प्यार के बारे में बताती हैं, shahrukhkhan के बारे में बताती हैं, तो भी वो उस प्यार को एक्सेप्ट नहीं करते। सो यस, amrishpuri साहब जो है ddlj के टिपिकल 90s के पेरेंट्स वाले जो you know dad होते थे ना कि शर्मा जी के लड़के से कंपेयर करना, बहुत ही स्ट्रिक्ट रहना, हर बात पे चिड़े चिड़े रहना। सो इनफैक्ट 90s के पेरेंट्स पे ना मैंने एक शो किया है कि 90s के टिपिकल पेरेंट्स कैसे होते थे on my podcast 90s ki cassette with Manjula. So do listen to that show, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिर है हमारे संस्कारी पापा, 90s के संस्कारी पापा जी, पिताजी, जो भी आप इन्हें बुला लीजिए, aloknath साहब, जो राजश्री प्रोडक्शन के ऑफिशियल फादर थे। मतलब उनकी जितनी भी सुपरहिट फिल्म्स जो 90s में आई है ना, उसमें पिताजी का कैरेक्टर जो है aloknath साहब ने प्ले किया है। स्टार्टिंग फ्रॉम मैंने प्यार किया, जिसमें वो भाग्यश्री के पापा बने हैं। उसके बाद you know हम आपके हैं कौन में, जिसमें वो सलमान खान और मोनीश बहल के पापा बने हैं। उसके बाद humsaathsaathhain में अगेन वो तीन बेटों और एक बेटी के पापा बने हैं। और ये बहुत संस्कारी पापा हैं जो चाहते हैं कि उनका परिवार हमेशा जुड़ा रहे, जो अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं। एंड not just अपने बच्चे, अपनी डॉटर इन लॉज या son in law in the case where he has a daughter, उन जगहों पर वो अपने इन you know in laws से, मतलब अपने सन इन लॉ और डॉटर इन लॉ से भी बहुत प्यार करते हैं। And in fact I have featured him in my list of nineties best father in laws. अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है, ये मैंने लास्ट fathersday पे बनाया था, uh, इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Please please watch this video now and you will also find the link in the description box below and also on the I button above.
वकील साहब, the family that prays together eats together.
फिर एक बहुत ही फनी और बहुत ही सुपर कूल टाइप के डैड हैं kaderkhan साहब, जो 90s में ज़्यादातर गोविंदा के पापा बने हैं, या जितनी भी कॉमिक फिल्म्स हैं डेविड धवन की स्पेशली, उसमें उन्होंने फादर का कैरेक्टर प्ले किया है। फिर चाहे वो सोनू मोनू यानी कि संजय दत्त और गोविंदा के पापा हों इन haseenamaanjayegi, जो जानते हैं कि उनके बेटे बहुत शरारती हैं पर ये भी जानते हैं कि वो एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं and he loves that unity. Aankhein film में गोविंदा और चंकी पांडे के पापा बने हैं, जिनको बार-बार उनके बच्चे जो है मूर्ख बनाते रहते हैं। फिर उसके अलावा बाप नंबरी बेटा दस नंबरी was a film all about father son relationship between kaderkhan and Shakti Kapoor. और कुली नंबर वन में वो दो बेटियों के पापा बने हैं। सो kaderkhan भी 90s के बहुत ही फनी और कूल टाइप के डैड थे and in fact dad in law भी जब वो बने तो बहुत कूल थे। Next in my list is aamirkhan in akelehumakeletum, वो पापा जिन्होंने हम सबको इमोशनल कर दिया था अपनी एक्टिंग से। सो अकेले हम अकेले तुम is a story of two separated parents, जिनका बच्चा जो है सबसे ज़्यादा सफ़र करता है उनके सेपरेशन की वजह से, वो है aamirkhan एंड मनीषा कोइराला। और उसके बाद किस तरह से एक फादर जो स्ट्रगल uh, करता है बहुत पैसों से भी, emotionally he struggling and how he Does his best to raise his kid, अपने बेटे को अपना दोस्त बना के, अपने बेटे को अपनी पूरी जिम्मेदारी, अपनी पूरी लाइफ उसके नाम करके वो किस तरह से उसको बड़ा करने की कोशिश करते हैं। ऑफ कोर्स बहुत गलतियां करते हैं, लेकिन उन हर गलती से सीखते हैं एंड, uh, एंड में सब ठीक हो जाता है। uh, लेकिन this film also had a beautiful song, the title track of this film akelehumakeletum, जो कि एक बाप और बेटे के रिश्ते का गाना है। और इनफैक्ट इस गाने को ना, uh, रियल लाइफ में, uh, as in, uh, behind the scenes, मतलब इसके जो प्लेबैक सिंगर्स हैं वो भी फादर सन डुओ हैं। उदित नारायण एंड आदित्य नारायण ने ये गाना गाया था and on screen it was picturised on aamirkhan and his on screen son. Next in my list is kamalhassan साहब इन chachi420। ये 90s के ऐसे सुपर कूल पापा हैं जो, अ, अपनी बेटी को बचाने के लिए, क्योंकि, अ, उनका भी केस इस तरह का है कि वो और तब्बू जो है सेपरेटेड हो जाते हैं एक दूसरे से, उनके बच्चे की कस्टडी उनको नहीं मिलती है, लेकिन उनकी बेटी उनसे बहुत प्यार करती है, तो वो एक मेड बनकर अपनी पूरी आइडेंटिटी चेंज कर लेते हैं और उस घर में रहने लगते हैं, या, you know, ज-, जो उनका ससुराल है एक्चुअली, वहाँ पर वो रहने लगते हैं मेड की तरह, ताकि वो अपनी बेटी की देखभाल कर पाएँ। It's a beautiful movie. एक फादर डॉटर का बहुत ब्यूटीफुल रिश्ता भी है, लेकिन, अ, एक फादर जो है अपने बच्चों के लिए किस हद तक जा सकता है वो आप इस फिल्म से देख सकते हैं। एंड ऑफ कोर्स इसमें कॉमिक टाइमिंग तो सारे एक्टर्स की कमाल की है। Next in my list of 90s Bollywood fathers is shahrukhkhan in kuchkuchhotahai. Uh, वो छोटा सा ही रिश्ता है उनका, लेकिन बहुत कूल रिश्ता है अपनी डॉटर के साथ। वो अपनी, अ, बेटी के दोस्त भी हैं, उसके you know there is a dialogue in the film where, uh, you know his 8 year old daughter tells him that you know मैं आपके लिए सब कुछ नहीं कर सकती, मुझे, अ, आपकी शॉपिंग भी करनी है, बहुत कुछ खरीदना है और आप मुझे इतना इंतज़ार भी कराते हो, मैं आपकी बेटी हूँ, बीवी नहीं। And, uh, shahrukhkhan also replies that अगर मैं आपके माँ और बाप दोनों बन सकता हूँ तो आप भी कोशिश कर सकते हैं मेरे लिए ये सब करने की। And of course shahrukhkhan is over protective father in the film, but, uh, वो आज के I think सारे फादर्स का जो हैंड्स ऑन फादर्स जो आजकल बुलाया जाता है, uh, वैसा कैरेक्टर उन्होंने प्ले किया है जो बहुत इंटरेस्टिंग है।
मैं आपकी बेटी हूँ, बीवी नहीं।
क्यों? अगर मैं तुम्हारा पापा और मम्मी दोनों हो सकता हूं तो क्या?
Next we have akshaykumar in jaanwar. Jaanwar movie में, अ, उनको एक ऐसा बच्चा ट्रेन में मिलता है जिसकी वो, अ, अ, you know take care करते हैं, धीरे धीरे उसे, अ, you know, अ, पे-, शुरू में इतना पसंद नहीं करते, लेकिन धीरे धीरे कोशिश करते रहते हैं और उनका एक बहुत ही अलग बॉन्ड बन जाता है उस बच्चे के साथ। और किस तरह से एक जानवर को इंसान बनाने, बनाया जा सकता है, मतलब एक बच्चा जो है आपकी लाइफ बदल सकता है, वो इस फिल्म में दिखाया है। And akshaykumar has done a brilliant job. और अगेन इसमें भी बाप बेटे के रिश्ते का एक बहुत ब्यूटीफुल गाना है, तुझको ना देखूं तो जी घबराता है। It's a beautiful song.
Next in my list is Kulbhushankharbanda from jojeetawohisikandar। ये मुझे पता है क्यों अच्छे लगते हैं। 90s में ज़्यादातर पेरेंट्स इनकी तरह होते थे, ज़्यादा ही स्ट्रिक्ट, बच्चों में कंपैरिजन, पड़ोसियों के साथ अपने बच्चों का कंपैरिजन, टीचर्स जो है शिकायत लेके घर आते थे और जो पापा है उनके, उनसे बच्चे रिपोर्ट कार्ड छिपाते थे। अ, ऐसी सारी हरकतें जो है jojeetawohisikandar में aamirkhan उनसे करते हैं। aamirkhan जो है, अ, irresponsible kid of the house हैं, जो उनके बड़े भाई हैं रतन, वो बहुत ही रिस्पॉन्सिबल और उन्हें ज़्यादा प्यार भी मिलता है, चैम्पियन टाइप के आदमी हैं और किस तरह से उनकी श-, अ, यू नो, उनकी शैडो में ही छिप जाते हैं aamirkhan, unless of course he finds a place for himself. लेकिन, अ, kulbhushankharbanda का कैरेक्टर काफ़ी अच्छा है, वो गुस्सा भी करते हैं, वो समझाने की कोशिश भी करते हैं, वो अपने बड़े बेटे को बहुत प्रमोट भी करते हैं, प्रेशर भी डालते हैं उन पे जिम्मेदारियों का, लेकिन, अ, छोटे बेटे को कभी-कभी प्रोटेक्ट करते हैं, कभी-कभी डांटते भी हैं, जो 90s के सारे पेरेंट्स किया करते थे।
क्या कर लोगे तुम? फिजूल की बातें करते हो। शेखर एक बदतमीज और घमंडी लड़का है और उसका घमंड रतन तोड़ेगा।
And last in my list is one character that I really really like as a father, वो है kirankumar साहब। वैसे तो 90s की बहुत सारी मूवीज़ में इन्होंने फादर का कैरेक्टर प्ले किया है, लेकिन मुझे पर्सनली baaghi फिल्म में इनका कैरेक्टर बहुत ही पसंद है। इन्होंने सलमान खान के फादर का रोल प्ले किया है, जो कुछ ज़्यादा ही स्ट्रिक्ट हैं। शुरू में उनको बहुत almost to the level of, मतलब he is brutal with his son and, uh, he is not civil. वो सलमान खान उनसे डरते हैं। एक दरवाजे से अगर kirankumar एंटर करते हैं तो सलमान खान दूसरे दरवाजे से बाहर चले जाते हैं। इस टाइप का डिस्टर्बिंग रिश्ता है उनके बीच में। uh, लेकिन, uh, यू नो, वो चाहते हैं कि सलमान खान जो है ना एक डरे सहमे से बच्चे ना रहें, बिकॉज वो खुद आर्मी में है, तो वो चाहते हैं कि, अ, सलमान खान में बहुत हिम्मत हो, वो चीज़ों का सामना करे। और जब फाइनली सलमान खान की लाइफ में वो स्टेज आती है जब उन्हें पता चलता है कि सलमान खान जो है कहीं से किसी ब्रॉथल से एक लड़की को बचा कर ले जा रहे हैं, kirankumar को ये शिकायत लेके जाई जाती है, लेकिन the way he, uh, you know reacts to that news, he is actually very happy. एक सटल तरीके से उनके एक्सप्रेशंस बहुत खूबसूरत हैं, आपको ये सीन ज़रूर देखना चाहिए। He is very happy when he gets to know कि अच्छा उनके बेटे ने ये काम किया है। So this was my list of 90s Bollywood fathers. A very, very happy Father's Day to all of you. आप, अ, जाइए अपने पापा को विश कीजिए, मैं भी जाती हूँ। अ, अब आपसे मिलूंगी, अ, मैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने पापा से शेयर कीजिए। अ, यू नो, अ, जो भी आपकी लाइफ में फादर फिगर, अ, लोग हैं उनसे ये वीडियो शेयर कीजिए। Please make sure you subscribe to my channel and press the notification bell, and we will meet soon in a new video. Till then please keep smiling.